हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Today we will discuss about the electric permittivity. जैसा कि ये टॉपिक पिछले टॉपिक में, पिछले चैप्टर्स या पिछले लेक्चर्स में हमसे थोड़ा सा रह गया था। दो चीज़ें आती हैं, एक रिलेटिव परमिटिविटी और एक डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के बारे में और एक एप्सिलॉन की वैल्यू के बारे में। इसे छोटे-छोटे सवाल बनते हैं जो हमारे बोर्ड एग्जाम्स में तो आते ही आते हैं। सो लेट्स डिस्कस नाउ। जैसा कि हम जानते हैं कि कूलम्ब फोर्स जो होता है वह मीडियम डिपेंडेंट होता है। क्यों होता है, आइए देखते हैं। पहले एफ एयर अर्थात वायु में लगने वाला force which is equal to one upon four pi epsilon times of Q one Q two upon R square के बराबर होती है। ठीक है, और वहीं अगर किसी एयर मीडियम की बात की जाए तो यहाँ परिवर्तन दोनों फोर्सों में क्या दिख रहा है हमें, एक जगह एप्सिलॉन दिख रहा है तो दूसरी जगह एक जगह एप्सिलॉन नॉट दिख रहा है या epsilon zero, but correct pronunciation is epsilon naught. ठीक है, फोर पाई एप्सिलॉन दिया गया है तो दोनों चाहे मीडियम चार्जेस की वैल्यू देखो दोनों सेम है, लेकिन उनको अलग-अलग मीडियम में रखा गया तो फोर्सेस की वैल्यू चेंज हो गई। चेंज होने का कारण क्या था? कारण था एक फैक्टर, एक मीडियम फैक्टर। ठीक है, तो एक मीडियम फैक्टर है ये जो फोर्स की वैल्यू अलग-अलग मीडियम में परिवर्तित कर रहा है, चेंज कर रहा है। तो it's a medium factor which is responsible for the change in magnitude of the force. Okay, uh, तो अगर एयर में रखा गया है उस कंडीशन में जो एप्सिलॉन लिखा जाता है उसको हम एक स्पेसिफिक एप्सिलॉन के नाम से जानते हैं, जिसे हम एप्सिलॉन नॉट कहते हैं, जिसे कहते हैं permittivity, permittivity of the free space. Okay, it having some specific value. And what is this? 8.85 into 10 to the power minus 12. And, uh, what's its unit? The then we have find that what? Coulomb square Newton meter square. So this is the value of the epsilon naught. Pronunciation को हम याद रखेंगे। देन आफ्टर बात करेंगे रिलेटिव परमिटिविटी। ओके, ये रिलेटिव परमिटिविटी क्या होती है देखते हैं।
अर्थात सापेक्ष वैद्युतशीलता हिंदी में भी देख लेते हैं, सापेक्ष वैद्युतशीलता। ओके, सापेक्ष वैद्युतशीलता की अगर हम बात करें देन होता क्या है, पहले हम ये जानते हैं, देन इसको मैथमेटिकली टर्म्स को ही हम एक स्टेटमेंट के रूप में फॉर्म कर सकते हैं। तो पहले हमें देखना चाहिए कि हम उस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कह क्या रहा है, सबसे पहले उसकी हम बात करें, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कह क्या रहा है, देन आफ्टर हम उसको एक हिंदी स्टेटमेंट में तो ऑलवेज चेंज कर ही लेंगे। We are the student of mathematics और द साइंस स्ट्रीम के हम स्टूडेंट हैं, तो इतना दिमाग होना चाहिए। हाँ, लेट अस डिस्कस। सो इसे हम किससे डिनोट करेंगे? Epsilon relative, epsilon relative. Okay, so epsilon relative किसके बराबर होगा? ऑब्वियस सी बात है, समझ लेते हैं, जैसा कि रिलेटिव लिखा गया है, किसी मीडियम का एप्सिलॉन जिसे हम एम से शो कर देते हैं अपॉन फ्री स्पेस का वैद्युतशीलता ही कह दें या परमिटिविटी कह दें, ठीक है। किसी मीडियम का परमिटिविटी अपॉन एयर की परमिटिविटी का रेशियो क्या होगा? ई आर होगा, अर्थात सापेक्ष वैद्युतशीलता हो जाएगी। ओके, और यही सापेक्ष वैद्युतशीलता और यही सापेक्ष वैद्युतशीलता ही क्या कहलाती है? परावैद्युतांक और डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। ओके, परावैद्युतांक और we can say that dielectric constant. So this is a small portion of, uh, relative permittivity. What is dielectric constant? They are same terms but naming are different. Such, uh, only naming are different. Uh, we have to know that, uh, there is no dimension or the unit of relative permittivity because it is the ratio of same quantity. Same physical quantity का रेशियो है, इसलिए नो डायमेंशन, इसका कोई यूनिट नहीं होता है। ओके, आइए अब हम देखते हैं इसी ई रिलेटिव या डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ई रिलेटिव की बात करें, E relative means relative permittivity, ठीक, that I have said that E relative. Okay, आ, हम इसे फोर्स के टर्म्स के भी बीच में देख सकते हैं, जैसे थोड़ा सा प्रीवियस चलते हैं देन देखते हैं। प्रीवियस क्या है, we have to consider this equation 1 and this equation 2। Okay, no problem. Then, uh, dividing equation 1 upon 2. Okay, fine, let us discuss.
We have seen that only two terms in both forces are changed, epsilon naught and epsilon. Rest of all the terms remains constant. So while we have dividing, let us see that what happens. F air upon F of medium. Okay, I have written first that this is for medium. Okay, uh, then come we have find that this is the value of epsilon upon epsilon naught, and we know that this, this terms is what? Epsilon relative, or we can say that K, which is what K? Dielectric constant. Dielectric constant. So we have seen that, uh, dielectric constant in the terms of the. So इस प्रकार से हमने एक स्मॉल पोर्शन को समाप्त किया अबाउट इलेक्ट्रिक परमिटिविटी। जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं आप बोर्ड के प्रॉब्लम, बुक को, कोई भी बुक हो आपके पास, किसी भी बुक को आप रेफरेंस माने और उससे सॉल्व कर सकते हैं। Sorry for pardon. Okay, now comes to the next part of the lecture, okay, uh, which is numerical part. Now see a numerical problem which is that एक स्क्वायर दिया गया है ऑफ साइड ए, ठीक है, उसके हर एक कॉर्नर पे, हर एक कॉर्नर पे चार्ज क्यू दिया गया है। ओके, हर एक कॉर्नर पे चार्ज क्यू दिया गया है। We have to nominate each of the corner first, like A B C D. Okay, then पूछा जा रहा है, then find the force, net force, find the net force on each charges. Okay, आइए देखते हैं क्या होता है, कैसे होता है। सो, फिर से अगर हम एफबीडी बनाएं, किसी भी एक चार्ज पे बात करें, तो let consider फोर्सेस ऑन डी। अगर हम डी की बात करें तो डी पे कितना फोर्स लग रहा है उस पर देखेंगे एनालिसिस, क्योंकि सिस्टम देखिए पूरा का पूरा सेम है, सिमेट्रिकल है, तो किसी भी एक पे चार्ज निकालेंगे ऑन ईच बोला ये सब पे सेम होने वाला ही है, क्योंकि किसी पर भी फोर्स का एनालिसिस हम करेंगे तो सेम टाइप्स ऑफ फोर्स लगते हुए पाएँगे। आइए देखते हैं कैसे हर एक पॉइंट पर लगने वाले फोर्स की वैल्यू सेम होगी तो हम किसी भी एक पर निकाल लें तो वही सभी पर हो जाएगी। Okay, we have to consider on D. Let us consider कितने तरीके से फोर्स लग रहा है। ये पॉइंट डी है, चार्ज क्यों रखा गया है, अब देखते हैं कैसे होता है। सो, चूँकि ये डायगोनल पे रखा गया है तो इस पे लगने वाला फोर्स एक इस डायरेक्शन में लगेगा, एस, वो भी कहाँ की ओर, बाहर की ओर। Let us consider that it is F three. Okay, अब फिर यहाँ से यहाँ के बीच में लगने वाला फोर्स एफ वन कंसीडर कर लेते हैं। ओके, और फिर यहाँ से यहाँ लगने वाला फोर्स क्या हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा। तो F one, F two, F three, तीन चार तीन फोर्सेस लग रहे हैं इस पे, है कि नहीं? हम्म, सारे के द्वारा। तो आइए हम इसका एक छोटा सा एफबीडी देखेंगे। क्या छोटा सा FBD. FBD means free body diagram. Okay, this is F three, this is F one and this is F two. ठीक, this is F B D, free body diagram. Free body diagram है क्या, हम वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन फ्री बॉडी डायग्राम से मतलब किसी भी जिस पे एनालिसिस करना है फोर्सेस का, उस पर लगने वाले अदर के द्वारा कितने फोर्सेस लग रहे हैं हम उन्हें सारे अलग से बनाकर देखते हैं, जिससे सिस्टम की कॉम्प्लेक्सिटी हमें थोड़ी सी दूर दिखती है। ओके, जैसा कि हम जानते हैं ये एंगल कितना होगा, अगर ये 90 है, ये डायगोनल ही है, तो ऑब्वियस सी बात है ये 45 पे होगा, ये भी 45 पे होगा। That means this angle is 45, this angle is 45। Now come to the magnitude. हमने डायरेक्शन तो देख ली है, मैग्नीट्यूड जान ले, फिर इन्हें सिंपली रिजॉल्व कर लेंगे। किसके अलोंग, इसके अलोंग, एफ थ्री के अलोंग। ओके, एफ थ्री के अलोंग अगर हम बात करें, एफ थ्री के अलोंग अगर हम इसका एक कंपोनेंट एफ थ्री के अलोंग, एफ वन का कंपोनेंट एफ थ्री के अलोंग ले लें और उनका सम कर दें तो हम नेट फोर्स पा जाएँगे इजीली। ओके, बहुत से मेथड हैं बट लेक्चर के लिए तो किसी एक मेथड को ही प्रेफर करूँगा जो सबसे सटीक हो, सिर्फ क्लासरूम में बेटर पढ़ते हैं। ओके, then पहले मैग्नीट्यूड ऑफ एफ थ्री की बात करें, क्या हो जाएगा, हमें पता है क्या है, अगर ये ए है तो ये रूट टू ए होगा, obviously diagonal of the square. ठीक है, तो के टाइम्स के वन क्यू टू, ठीक है, क्यू क्यू ही है अपॉन आर स्क्वायर, आर यहाँ पे क्या है रूट टू ए, तो ऑनलाइन में ही लिखते हैं K Q upon root two A का whole square K Q square upon two A square. Okay, now comes to, एक बात देखिए, एफ वन की वैल्यू क्या है, ए इनके बीच की दूरी है, K Q square upon A square. वैसे देखिए एफ टू की वैल्यू भी वही है, ए दूरी है इन दोनों के बीच की, जैसा कि ये दिया गया है, और के के वन के टू की वैल्यू सेम है, मतलब एफ वन का मैग्नीट्यूड जो होगा बराबर एफ टू का मैग्नीट्यूड होगा और वो बराबर होगा K Q square upon A square, no doubt, कोई दिक्कत नहीं ना। Then हम इसी एक्सिस के अबाउट, इसी एक्सिस के अबाउट फोर्सेस को क्या करेंगे, रिजॉल्व करेंगे। ये वेक्टर एडिशन है, हमें इलेवेंथ का टॉपिक अच्छे से आना चाहिए क्योंकि इस चैप्टर में फोर्सेस का रिजोल्यूशन बहुत जगह आने वाला है। ओके, तो आइए देखते हैं क्या है, कैसे है। तो सिंपल सा, अगर मैं बात करूँ अलोंग डायरेक्शन में एफ थ्री के ही बोल दूँ तो क्या हो जाएगा, एक तो उस डायरेक्शन में एफ थ्री लग ही रहा है, प्लस अगर उस डायरेक्शन में एफ थ्री लग ही रहा है, प्लस एफ वन का देखिए कॉस कंपोनेंट और एफ टू का भी cos component. Okay, F one, this is the F net. Okay, किसी भी डायरेक्शन में रिजॉल्व करके कर सकते, this is the F net, F one cos forty five, F two cos forty five. Okay, आइए हम इन्हें समेशन कर लें, सिंपल है। तो एफ नेट की अगर हम बात करें तो हमें मिलता है F three plus two into one by root two into F one. कृपया आप सॉल्व कीजिएगा पीछे। ओके, एफ थ्री की वैल्यू क्या पाए थे, K Q square upon two A square plus ये क्या हो जाएगा root two times of the K Q square upon A square.
Okay, then common ले लीजिए, K Q square upon A square in bracket one by two plus root two. This is the F net value on each charges of square. Okay, this is the answer. Thank you for today.